Hello guys, welcome back to my channel. फिर से आ चुके हो तुम मेरे चैनल पे। कह रहे हो कि एक दिन में दो दो बार GRANDMASTER को क्यों ठोक रहे हो? भाई कुछ रीज़न है ना। तुम लोगों को पता होगा मैंने अपने चैनल पे अभी रिसेंटली एक पर्सन है जो एक तरीके से मेरे एल्डर ब्रदर जैसे हैं, उनके वो मेरे मेंबर बने हैं। तो उनके लिए मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरे एक नए मेंबर मिले हैं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो आज मेरी उनसे बात हुई एज अ मेंबर, उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया एंड उन्होंने बोला कि उनके पास टाइम नहीं है because वो काफ़ी बड़े हैं मुझसे और उनके पास टाइम नहीं होता गेम खेलने के लिए। तो GRANDMASTER वाले पे वो कह रहे थे मैं THRONE BREAKER नहीं बन रहा हूँ बहुत टाइम से, तो आज मैं उनकी हेल्प करने आ चुका हूँ इस वाले GRANDMASTER को मारने के लिए। और गाइस लेट्स do it, आज उनको हेल्प करते हैं। अपना तो सब कर ही चुके हैं, अब बारी है दूसरों के हेल्प करने की, ठीक है। तो गाइस अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को शेयर करना अपने अपने दोस्तों के साथ में। तो आज हमारे मेंबर हैं तो उनके लिए आज मैं उनका GRANDMASTER करने वाला हूँ। तो we are starting with Adam Warlock. क्या इन्फ्लिक्ट करता है डीबफ्स मुझे नहीं पता क्योंकि मेरे पास में एडम वॉरलॉक रिसेंटली है नहीं। तो हम लोग यूज़ करने वाले हैं Doctor Doom. So let's start it guys. क्योंकि मैं सुबह GRANDMASTER की वीडियो बना भी चुका था और तुम लोगों को दिखा भी चुका था GRANDMASTER से कैसे लड़ना है, तो मैं ये वीडियो टू एक्स में डाल रहा हूँ जिससे तुम लोगों को फाइट भी दिख जाए पूरी और तुम लोगों को ज़्यादा देर तक रुकना भी ना पड़े। क्योंकि सिखाने वाली बात तो मैं तुम लोगों को दिखा ही चुका हूँ, बट यहाँ पे हम लोगों ने GRANDMASTER से कैसे लड़ा ये तुम लोगों को एक शॉर्ट वीडियो में मैं दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो गाइज़ तुम लोग देख सकते हो यहाँ पे हम लोग डॉक्टर डूम से गए थे। फिर उसके बाद में मुझे जितना याद है GRANDMASTER की स्पेशल थ्री बन गई थी और फिर उसके बाद में उसने मुझे स्पेशल थ्री मार दी थी। तो इसके बाद में शायद मैंने एडम को यूज़ किया था, बट वो चीज़ हम लोगों को टाइम के साथ ही पता लग पाएगी। तो लेट्स एंजॉय और देखते हैं हम लोगों ने इस GRANDMASTER को आज कैसे टेक डाउन किया है। और अगर तुम लोगों को सीखना है मेरी तरह GRANDMASTER को कैसे मारना है तो मैंने आज सुबह ही एक सोलो वीडियो डाली है और बाकी ये हमारे मेंबर्स का सपोर्ट है। और आज मेरे मेंबर के लिए मैं ये एक तरीके से गिफ्ट दे रहा हूँ उनको। उन्होंने मुझसे कहा था कि उनके पास टाइम नहीं है, तो मैंने ये बोला कि आप मुझे इतना सपोर्ट करते हो तो मुझे भी आज आपको सपोर्ट करना है, क्योंकि वो भी अगर कुछ काम कर रहे हैं और वो उस काम में बिज़ी हैं, उनको टाइम नहीं मिल पाता है, तो आई विल बी रिस्पॉन्सिबल कि मैं उनको थोड़ा बहुत हेल्प करूं। जो वो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं तो मेरा सपोर्ट करना उनको बनता है। तो इस बात से मेरे मेंबर असल में बहुत ज़्यादा खुश भी हो गए थे।
बाकी हम लोग यहाँ पे GRANDMASTER को उनके लिए टेक डाउन कर देंगे। और उन्होंने मुझे ये आईडी और पासवर्ड अपना दिया था कि भाई जब तुम्हारे पास टाइम हो तो तुम कर देना, मैं थोड़ा लॉगिन नहीं कर पाता हूँ गेम में। तो मैंने उनसे यही बोला कि आ, हाँ मेरे पास जब टाइम होगा तो मैं भैया कर दूंगा, बट मैंने ये नहीं बोला कि मैं आज ही कर दूंगा। सो एक तरीके से ये मैं उनको सरप्राइज़ देने वाला हूँ कि जब वो अपना अकाउंट खोलें तो वो THRONE BREAKER खुद को देखें और उन्हें कुछ समझ ही ना आए कि भाई ये कब हुआ और कैसे हुआ। इस चीज़ से उनकी खुशी को मैं एक तरीके से फ़ील तो कर सकता हूँ, क्योंकि आ, हर किसी का एक ड्रीम होता है कि उसके अकाउंट में ये सब टाइटल्स बढ़ें धीरे धीरे, THRONE BREAKER आए फिर पैरागॉन आए। और जब किसी को टाइम नहीं मिल पाता है तो मैं समझ सकता हूँ कि उसके लिए कितना मुश्किल हो जाता है इस गेम में खेलना, क्योंकि गेम ही पेशेंस का है। तो आज का गिफ्ट देखते हैं उनको कैसा लगता है, और मैं अगली वीडियो में तुम लोगों को ये भी शेयर करूंगा कि गौरव भाई ने मुझे क्या बोला, या फिर इस वीडियो के बाद में उन्होंने मुझसे क्या कमेंट किया, या फिर हो सकता है इसी वीडियो के नीचे आपको कमेंट में मिल जाए कि वो कितना अमेज़ हो गए या उनको कितनी खुशी हुई कि मैंने उनका THRONE BREAKER कंप्लीट कर दिया। तो इसी तरीके से हम लोग मारने वाले हैं इस वाले GRANDMASTER को। अभी तक एडम से काफ़ी अच्छी फाइट चल रही है। और बाकी गाइस जो भी मुझे कमेंट करते हो, देखो मैं सबकी जो रिक्वेस्ट है उसको फुलफ़िल करने की कोशिश करता हूँ। आप लोगों ने मुझसे बोला मास्टरी पे वीडियो बनाओ, देखो मैंने मास्टरी पे वीडियो बनाई। आप लोगों ने मुझसे बोला चैम्पियन इस वाले पे बनाओ, इस वाले, देखो मैं हर चीज़ बना के ला रहा हूँ। तुम लोगों को 6.2 से लेके जो भी तुम लोग बोल रहे हो सब कुछ बता रहा हूँ, इवन दो बॉस भी बता रहा हूँ। अभी मैंने कलेक्टर की वीडियो डाली थी, आज मैंने सुबह GRANDMASTER की वीडियो डाली है। CERASTES की वीडियो तो तुम लोगों को चैनल पे मिल ही जाती है। बस KANG बचा है गाइस, और एक और बेसिकली बॉस बचा हुआ है अभी हमारा, जिसको हम कहते हैं द ऑल माइटी, तुम कह सकते हो, जो कैवेलियर बनाता है वो वाला सेंटिनल। तो उसके लिए सेंटिनल के लिए तो मैं तुम्हें बहुत अच्छी टिप दे दूंगा, तुम लोग उसको इतनी आराम से कैवेलियर बन जाओगे कि जिसका कोई जवाब नहीं। अगर किसी पाथ में फंसे हो, जैसे कि तुम्हें समझ नहीं आ रहा GRANDMASTER में कौन सा पाथ लें, उसमें भी मैं तुम लोगों की हेल्प कर दूंगा। बाकी आज तो मैं बस यही देख रहा हूँ कि गौरव भाई को कैसा लगेगा जब उस उनका ये हो जाएगा, क्या कहते हैं, GRANDMASTER। आई होप उनको अच्छा ही लगे, क्योंकि वो लिटरली मेरे से शेयर करते रहते थे। जब से वो मेरे मेंबर बने थे, मैंने उनकी पोस्ट शेयर करी थी, तो उनको उस चीज़ से बहुत आई डोंट नो मतलब खुशी हुई या क्या हुई, तो उन्होंने मुझे टेलीग्राम पे बोला था कि बहुत अच्छा लगा मुझे कि आपने मुझे मतलब अप्रिशिएट किया। तो मैंने उनसे शेयर किया कि भाई नहीं, आपने मुझे सपोर्ट किया इसलिए, क्योंकि गाइज़ मैं जो कर रहा हूँ वो सब आप ही लोगों के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। मैं इंग्लिश से हिंदी में भी वीडियोस बनाना सिर्फ आप ही लोगों के चक्कर में स्टार्ट किया, क्योंकि आप लोगों ने मुझे इनकरेज किया कि भाई इंग्लिश में तो सब बनाते हैं, आप हिंदी में बनाओ, हम लोगों को गेम समझ में नहीं आता है। तो मैं तुम लोगों के लिए ही हिंदी में ट्रांसफ़र लिया है, वरना इंग्लिश में आप लोगों ने देखा होगा मेरे चैनल पे पहले मैंने वीडियोस डाली हैं, टेन के तक भी व्यूज़ आ जाया करते थे।
बट ये था मेरे अंदर कि भाई जब मेरे देश के ऑडियंस ही नहीं खुश है तो मैं क्या किसी और ऑडियंस का ध्यान रखूं, मैं इंग्लिश वाले ऑडियंस का क्या ध्यान रखूं। क्या आज वो लोग हम लोगों के लिए कुछ करते हैं? खुद बताओ आप लोग। न्यू ईयर भी इवेंट्स आते हैं और आपके वो भी आते हैं, क्या कहते हैं, लूना न्यू ईयर एंड पता नहीं क्या क्या आ, इनके फेस्टिवल्स होते हैं, तो ये लोग इवेंट्स लेके आते हैं, बट हम लोगों के इवेंट्स में लोग कुछ भी नहीं लेके आते हैं। तो भाई हम लोगों का तो ध्यान कोई ना कोई तो रखेगा। तो मैंने भाई ये उस दिन से ओथ ले ली कि मैं इंग्लिश में वीडियोस ना बना के अपने सब्सक्राइबर्स का ध्यान रखूँगा, हिंदी में वीडियोस बनाऊँगा। तो ऐसी ही कुछ एक्साइटिंग वीडियोस के लिए आप लोगों को बस मेरे चैनल से जुड़े रहना है। और गाइस हो सके तो आप लोग मुझे सपोर्ट करिए जितना आप लोग कर सकते हैं। अगर आप लोग नहीं कुछ करते हैं और आप नहीं कर पा रहे हैं सपोर्ट, तो आप मेरे को अपने कमेंट से और अपने लाइक और शेयर से ही सपोर्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सपोर्ट सपोर्ट होता है, हर तरीके का सपोर्ट मैं समझता हूँ, ठीक है। बस ये है, अगर आप लोग कुछ करते हो, जैसे मेरी वीडियो को शेयर करते हो या लाइक करते हो, तो मेरा एक एक कह सकते हो मोटिवेशन मिलता है मुझे उस चीज़ से, और मैं इनकरेज होता हूँ कि मैं और वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता रहूँ, ठीक है। क्योंकि ये टू वे कम्युनिकेशन है ये चैनल मेरा। जैसे अगर वीडियोस आप लोगों के लिए बना रहा हूँ तो आप ही लोगों के रिव्यू से मुझको एक तरीके का कॉन्फिडेंस मिलता है, एक मोटिवेशन मिलता है। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा मैंने एडम से उसे अच्छा खासा डाउन कर दिया है, और GAURAV JI का जो कह सकते हो आप छोटा सा एक ड्रीम था THRONE BREAKER का, उसको हमने बिना बताए कर दिया है आज उनके लिए। तो यहाँ पे कैप्टन को लेके गया था, आई वॉज फुल्ली फ्लेज्ड कि मैं यार कैप्टन से फाइट को ख़त्म कर दूँ, बट GRANDMASTER ने यहाँ पे मतलब कभी कभार क्या होता है वो बैक डैश आ जाते हैं, रिवर्स कंट्रोल्स आ जाते हैं। रिवर्स कंट्रोल हर टाइम नहीं संभाले जा सकते क्योंकि भाई के पास में, अपने गौरव भाई के पास रिवर्स कंट्रोल चैम्पियन नहीं था, तो वो बहुत ज़्यादा फंसे हुए थे कि भाई मैं GRANDMASTER लड़ता हूँ बट मैं लास्ट वाले फेज़ में फंस जाता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बहुत बिज़ी रहता हूँ अपने वर्क्स में। तो उनका वर्क इतना हाई है कि उनको टाइम ही नहीं मिल पाता, और ऊपर से उनके पास रिवर्स कंट्रोल चैम्पियन नहीं है, तो आप लोग समझ सकते हो उन्हें कितना पेशेंस से खेलना पड़ेगा। तो बस यही है, हम लोगों ने अपनी हेल्प करी जितना हम लोग कर सकते हैं, जब वो हमारी हेल्प करते हैं तो हम भी उनकी हेल्प करेंगे। बस इसी ओथ के साथ में वीडियोस आती रहती हैं, और बस तुम लोग मेरे को सपोर्ट करो, और जितने लोगों को भी मुझे सपोर्ट करना है ज़रूर, और प्लीज़ इस वाली वीडियो के नीचे लिखना आई सपोर्ट यू अभी, या फिर कुछ भी आपका जो भी मन करे कि थैंक्स फॉर, मतलब मेरे को मोटिवेट रखना आप लोग, क्योंकि यार मैं लिटरली आप ही लोगों के सपोर्ट की वजह से ही वीडियोस बना रहा हूँ, और मुझे बहुत खुशी मिलती है जब आप लोग मेरी वीडियो पे कमेंट करते हो, जो आप करते हो वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो GAURAV JI के लिए हम लोग फाइनली इस चीज़ को ख़त्म करने वाले हैं, और mcoc hindi का जो सफ़र है वो हम लोग का कंटिन्यू रहेगा। यहाँ पे मुझे याद है किंग पिन को इसने कोने में फंसा लिया था GRANDMASTER ने, क्योंकि फ़ाइट मैंने जहाँ तक हर के लिस्ट से ही ख़त्म करी थी जितना मुझे याद है।
तो यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो grand master was doing really nice. मैंने टू एक्स में वीडियो इसलिए बनाई, काफ़ी लॉन्ग हो जाती है और फिर बोर हो जाते हैं आप लोग। सुबह मैंने क्योंकि GRANDMASTER की वीडियो डाली ही है और उससे आप लोगों को पूरा कंप्लीट समझ में आ जाएगा कि GRANDMASTER के ख़िलाफ़ कैसे लड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे GRANDMASTER ने बिल्कुल मुझे फंसा लिया था मिशंस और उसमें, ठीक है। बट कोई बात नहीं गाइस, होता रहता है, गेम है, इट्स ऑल पार्ट, ठीक है। हारोगे जीतोगे, बट यह है मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि तुम लोग को बेस्ट काउंटर्स बता पाऊँ, बेस्ट चैम्पियन स्पॉटलाइट बता दूँ। अभी तो बहुत कुछ आने वाला है चैनल पे गाइज, रिवाइव से रिलेटेड वीडियोस आएंगी और बहुत सारी चीज़ें आएंगी। आप लोगों को पता है THRONE BREAKER बना जाता है, बट ये नहीं पता THRONE BREAKER बनने के बाद क्या करना है, आगे के सफ़र क्या हैं। इन सब चीज़ें और इन सब टॉपिक्स पे आप लोगों के लिए वीडियोस मैं लेके आऊँगा, परफेक्ट सिनर्जीज़ पे वीडियोस लेके आऊँगा, कैसे किस प्लेयर को ऐसे तरीके से यूज़ करें कि भाई उसकी बेस्ट रोटेशंस हो, सब सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा, नए चैम्पियन की स्पॉटलाइट से लेके हर चीज़ तक, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो उसकी स्पेशल थ्री बन गई थी और मैंने गुस्से में आके लीव कर दिया था, जो कि क्वाइट नॉर्मल था यार, क्या करे आदमी, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पोशन ले लिया था और हरक्यूलिस से हम लोग चल दिए थे अपने GRANDMASTER को मारने, जो कि लास्ट हमारा बेसिकली रह गया है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो GRANDMASTER ने फुल्ली परेशान कर लिया था, ठीक है। रिवर्स कंट्रोल चैंपियन नहीं था तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गिर जाता है, बट ये है मैं उस सुबह का फ्लो, और इस टाइम यार गेम बहुत चौपी चल रहा था मेरा फ़ोन, मतलब रैम वैम पता नहीं क्या भरी पड़ी थी, क्या दिक्कत थी, स्टोरेज भी फुल हो गया है क्योंकि वीडियोस बनाता रहता हूँ तो भाई फुल ही है सब मामला मेरा, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने स्पेशल वन खा ली थी एंड I was like कि भाई क्या होगा, बट यही है कि मैंने कर लिया था बैक डैश वाला मिशन। उसके बाद में मैंने ये ले लिया था कि भाई मारूंगा इसी बार में मारूंगा, प्लेयर है भाई, प्लेयर बनना है यार अपने को, अपने को बचाना है यार, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने हरक्यूलिस से ऑलमोस्ट इसको एंड कर दिया है और बस GRANDMASTER ऑलमोस्ट वुंडेड होने वाला है और रिवर्स कंट्रोल भी आने वाले हैं। तो मेरा थोड़ा खौफ बन गया था कि भाई कहीं मैं गलती से निपट ना जाऊं, क्योंकि ये जो GRANDMASTER है ये बदतमीज़ टाइप का प्लेयर है, ठीक है। और बैक डैश आए थे और भैया मैंने बैक डैश करे जितनी जल्दी जल्दी कर पाया, क्योंकि रिवर्स कंट्रोल थे और रिवर्स कंट्रोल में भाई फंसने का चांस ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे रिवर्स कंट्रोल में मैंने खेला और मैंने कहा अरे ये तो वुंडेड हो गया। मैं लिटरली ध्यान भी नहीं दे पा रहा था कि लास्ट मिशन और यहाँ लास्ट फेज आ गया था, but I don't know GRANDMASTER उतने आराम से इंटरसेप्ट दे नहीं रहा था, बट मुझे इतना पता था कि मैंने हरक्यूलिस को बचाया ही इस मोमेंट के लिए था कि मैं आराम से एंड वाले फेज में चाहे कितनी भी मार खा लूँ आराम से मेरी क्वेस्ट हो जाए।
तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा होगा आपने कि GRANDMASTER को यहाँ पे हम लोगों ने मार दिया है और हमारे GAURAV ji के हम कह सकते हैं रिक्वेस्ट को फुलफिल कर दिया है। उनको खुद भी नहीं पता कि उनका अकाउंट में GRANDMASTER को मार दिया गया है। तो आई होप गाइस तुम लोगों को इस वीडियो में मज़ा ज़रूर आया होगा। ये मेरी और आपके कनेक्शन की वीडियो थी, तो give it a thumb and share this video. Love you guys.